समस्तिपूर रेलवे स्टेशन के पास स्टेशन रोड में पुरानी वाशिंग पीट के पास चोरो ने मंगलवार की रात रेलवे का सिगनल केबुल काट डाला चोरों ने करीब पच्चास केबूल काटा है जुसे समस्तिपूर दर्भंगा और समस्तिपूर मुजबपर पूर रेल खंट पर आउटोमेट्रिक सिग्नल सिस्टम फेल कर गया इस घटा के बाद रेलवे अधिकारियों के बीच हड़कंप मच गया है डियारम विनर्श श्रिवास्तव के अलावा हाजिपूर से प्रिंसपर चीफ इंज्वीनियर एकनात मोहकर भी पहुँच कर चानबीन में जुट गया है उधर रेलवे की आरपियफ की टीम भी डॉग स्कॉयट के साथ केबूल बरामदगी के लिए छापे मारी कर रही है डियारम ने बताया कि केबूल की मरमत में अभी कम से कम दो घंटा लगेगा रेलवे को लाखों का नुपसान हुआ है अभी मैनवली ट्रेनों का परिच्वालन किया जा रहा है जुससे थोड़ी परेशानी हो रही है बताया गया है कि स्टेशन की बाजार की और पुरानी वशिंग पीट की और स्टेशन का मुख्य केबूल बॉक्स लगा हुआ है रेलवे को लाखों का नुपसान हुआ है मामली की जानकार के बाद रेलवे अधिकारियों के साथ दरजन भर से अधिक सिगनल विभाग के कर्मी और इंजीनियर मौके पर पहुँच कर केबूल को जोड़ने में लगा है एक साथ सभी केबूल को काट दे जाने की कारण केबूल के मिलान में परिशानी हो रही है आपको बता दिये सभी केबूल का सीधा जोड़ाओ मंडल कारियाले की कंट्रोल रूम से है केबूल काटे जाने की कारण कंट्रोल फेल हो गया है उदर घटना की सूशना के बाद रेलवे की RPF और CIB की टीम शहर और आसपास के इलाकों में लगतार चापे मारी कर रही है RPF ने कुछ केबुल बरामत करने में सफलता भी पाई है RPF के साथ डॉग स्कॉाइट की टीम भी लगी हुई है